नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है।
दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपको कुछ ऐसी जानकारी देते हैं, ऐसे टिप्स देते हैं जिनसे आपका शरीर और आपका त्वचा बहुत ही ज़्यादा बदल जाती है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं आज की वीडियो में क्या है खास। आज हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि आप अपनी त्वचा को गोरा मलूक कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, आज का हर दूसरा व्यक्ति अपनी त्वचा को गोरा पाना चाहता है। तो दोस्तों आइए देखते हैं क्या है इसके उपाय जिनसे आप अपनी त्वचा को रख सकते हैं बिल्कुल गोरा और स्वस्थ। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ ही कई लोग अपनी ब्यूटी को लेकर इतने सीरियस होते हैं कि वह अपनी त्वचा पर हज़ारों और लाखों रुपए खर्च कर देते हैं, पर उनके सामने कोई रिजल्ट फिर भी नहीं आता। जी हाँ दोस्तों, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बिना कुछ पैसे खर्चे ही सुंदर और आकर्षित दिखना चाहते हैं। तो दोस्तों आज हम उनके लिए ही लाए हैं ये वीडियो। तो चलिए दोस्तों, आप वीडियो देखकर आगे हम आपको बताते हैं कि आप सुंदर और त्वचा को गोरा कैसे नजर आ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ इस वीडियो में इसका पहले उपाय। सबसे पहले आपको सोयाबीन का इस्तेमाल करना है। सोयाबीन एक ऐसी सब्जी है जो चेहरे से झुर्रियों को दूर करने में जवाब बनाती है। इसके लिए नियमित रूप से सोयाबीन का सेवन करने से बहुत ज़्यादा फायदा होता है। तो आप सुंदर दिखने के लिए रोजाना इन चीज़ों का आपको नाश्ते में शामिल करनी चाहिए। दोस्तों, सोयाबीन को किसी भी तरीके से खाया जा सकता है। शाम को भिगोकर उसे रखें और उसके स्प्राउट्स बना के भी आप खा सकते हैं। सब्जी के रूप में भी सोयाबीन खाया जा सकता है। जो सोयाबीन का चूरा होता है उससे आप भुर्जी बनाकर भी खा सकते हैं। तो दोस्तों आप सूखी भी सोयाबीन खा सकते हैं, इससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा। जी हाँ दोस्तों, अब हम बताते हैं दही का इस्तेमाल आपको कैसे करना है। दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया था कि दही बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। आमतौर पर ज़्यादातर लोग दही पराठे के साथ खाते हैं, लेकिन हम आपको बता दें कि दही त्वचा के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होती है। दही खाने से चेहरे पर निखार आने के साथ साथ त्वचा संबंधी समस्या भी दूर होती है। बिना किसी मेहनत के त्वचा निखारनी है तो आपको दही को अपने नाश्ते व लंच में शामिल करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगला नुस्खा है ग्रीन टी। ग्रीन टी आप रोजाना सुबह चाय से पहले पिया करें। ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो शरीर के विषाक्त पदार्थ को निकालने में कार्य करते हैं। इसके अलावा इसमें मौजूद पोटेशियम, मिनरल्स और मैग्नीशियम से त्वचा आपकी निखर कर बाहर आती है। जी हाँ दोस्तों, अब मैं बात करती हूँ टमाटर की। टमाटर हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। टमाटर में लाइकोपिन होता है जो त्वचा को तेज किरणों से बचाता है। त्वचा को तेज किरणों से बचाने के लिए रोज नाश्ते में टमाटर खाएं। इसे चेहरे पर नमक लौटाने के साथ साथ त्वचा संबंधी समस्याएं भी दूर होती हैं। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रयोग है अखरोट का।
गर्मियों में कई लोग रूखी बेजान त्वचा की शिकायत करते हैं। ऐसे इस समस्या से बचने के लिए आप अखरोट खा सकते हैं। अखरोट में मौजूद तत्व को रूखी सूखी त्वचा से बचाते हैं, साथ ही अपने चेहरे पर ग्लो भी लाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अखरोट को आप रात को भिगो कर रखकर उसे सुबह खा सकते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा कि आप अपनी गोरी त्वचा को कैसे निखार सकते हैं और उन्हें रूखी सूखी बेजान त्वचा से भी मुक्ति दिला सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटूंगी एक नए टिप्स एक नए वीडियो के साथ। तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा।